देवास में हुए पटवारी की मौत से पर्दा उठ गया है। पुलिस ने तत्काल एक्शन करते हुए मौत के कारणों का पर्दाफाश कर दिया है। पटवारी नीरज परते की हत्या हुई थी। मर्डर को अंजाम किसी और ने नहीं बल्कि उसकी पत्नी के प्रेमी ने ही दिया था, जिसमें उसने भी उसका साथ दिया। इस सनसनीखेज हत्याकांड से पर्दा उठते ही सभी सन्न रह गए। पुलिस के मुताबिक आरोपी अनिल पटवारी नीरज परते की पत्नी से प्यार करता था और उसकी शादी होने से नाराज हो गया था। इसी बात से खफा होकर आरोपी अनिल कुमार ने मृतक नीरज की पत्नी के साथ उसको रास्ते से हटाने की योजना बनाई। आरोपी लगातार नीरज की पत्नी के साथ फोन पर बात करता था। यही नहीं, आरोपी ने पटवारी नीरज परते से दोस्ती भी कर ली थी। हत्या वाले दिन अनिल नीरज को खाने पर ले गया था, जहां उसने उसको शराब पिलाई और बाद में मर्डर कर दिया। वारदात को अंजाम देने के बाद आरोपी वहां से फरार हो गया।
पटवारी की हत्या के आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। क्या वजह थी, आखिर क्यों हत्या को अंजाम दिया गया, वजह क्या थी?
देखिए, बी एन पी थाना पुलिस के द्वारा चौबीस घंटे के अंदर अंदर पटवारी की हत्या के जो आरोपी है उसको का जो आरोपी है उसको गिरफ्तार कर ले, कर लिया गया है। अनिल कुमार सरियाम को कल भोपाल से अरेस्ट किया गया है। हत्या की मुख्य वजह ये थी कि जो आरोपी है मृतक की पत्नी का परिचित था, उससे बातचीत करता रहता था और उन लोगों ने मिलके एक कॉन्स्पिरेसी रची और उसके तहत साजिश के तहत इसकी हत्या की।
पहले क्या प्लानिंग की आरोपी ने सर
आरोपी ने पहले मृतक से दोस्ती की, उसके साथ खाना खाने गया, वहां पर उसको शराब पिला के और उसके बाद उसकी हत्या कर दी।
मृतक तक पहुंचने की?
हत्या के बाद आरोपी यहाँ से फरार हो गया था। पुलिस ने चौबीस घंटे में आरोपी को गिरफ्तार किया और उसको आज न्यायालय में पेश किया जा रहा है।
सर, मृतक की पत्नी को इस बात की जानकारी थी कि पति की हत्या हो चुकी है?
आ, हम इन दोनों के मोबाइल्स और अन्य डिवाइसेज जो अभी हमने बरामद की हैं उनमें से डेटा रिट्रीव करा रहे हैं, उनमें से जानकारियाँ एकत्रित कर रहे हैं। यदि इस तरह की जानकारी उनकी उनकी नॉलेज में होगी तो उनको भी आरोपी बनाया जाएगा।
ठीक, thank you so much sir.
आपको बता दें कि नीरज परते की शादी पिछले महीने की बीस नवंबर को हुई थी। अभी कुछ ही दिन शादी को हुए थे और इसी बीच नीरज लापता हो गया। पुलिस उसकी तलाश कर ही रही थी कि उसका शव इंदौर भोपाल मार्ग पर मिलने से सनसनी फैल गई। नीरज के गले पर घाव के निशान थे। परिजनों ने उसकी हत्या की आशंका जताई, जो सही निकली। नीरज परते को उसकी पत्नी और प्रेमी ने हमेशा के लिए मौत की नींद में सुला दिया। पंजाब केसरी टीवी के लिए देवास से एहतेशाम कुरैशी की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई video की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये video Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।